हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका englishadvantage की Online Classes में। आ, दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको कंफ्यूजिंग वर्ड पार्ट थ्री के बारे में बताऊंगा। इसमें मैंने बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड लिए हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए like SBI bank PO के लिए, clerk के लिए और डिफरेंट एग्जाम्स के लिए लाइक एनडीए, सीडीएस और एलआईसी एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। और इसमें मैं एग्जाम्पल सेंटेंसेस के साथ आपको बताऊंगा कि इनमें डिफरेंस क्या है, उनको किस तरह से यूज़ किया जाता है, क्योंकि ये जो वर्ड्स हैं ये डिस्क्रिप्टिव जो टेस्ट होगा आपका SBI bank PO में और दूसरे एग्जाम्स में, उसमें भी बहुत इंपॉर्टेंट साबित होगा आपके लिए। और पीआई में, पर्सनल इंटरव्यू में भी ये बहुत इंपॉर्टेंट साबित होगा आपके लिए, क्योंकि उसमें इन वर्ड्स का आप यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं ये वर्ड्स। देखिए पहला वर्ड है डिस, डिस्कम्फिट एंड डिस्कम्फर्ट। देखिए ये पहला वर्ड है कि इन दोनों में डिफरेंस क्या है और किस तरह से ये यूज़ होते हैं। डिस्कम्फिट एंड डिस्कम्फर्ट, ठीक है। देखिए यहाँ पर इसका एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है। टू डिस्कम्फिट, ठीक है, इसको अच्छे तरह से प्रोनाउंस करिए। Discomfit is to embarrass someone, किसी को एम्बेरस करना। एम्बेरस का मतलब होता है to make someone feel awkward, okay, to make someone feel awkward, उसको थोड़ा सा अजीब सा कॉन्शियस सा फील हो, उसको हम बोलते हैं एम्बेरस करना किसी को। तो एम्बेरस के सेंस में यूज होगा डिस्कम्फिट। और डिस्कम्फर्ट्स का मतलब होता है फिजिकल और मेंटल डिस्ट्रेस। इसको आप नाउन की तरह यूज कर सकते हैं। देखिए discomfort is a noun in meaning, meaning physical और mental distress. It is rarely used as a verb any more. ये वर्ब की तरह यूज नहीं होता, इसमें आप एस लगा सकते हैं और इससे पहले आप ए, एन और दा भी लगा सकते हैं, ठीक है। देखिए एक एग्जाम्पल दिया है यहाँ पर, yoga can help alleviate some of the discomforts of pregnancy and keep mothers to be fit. ये इसका एक एग्जाम्पल दिया है। तो इस तरह से डिस्कम्फिट का मतलब होता है टू किसी को एम्बेरस करना, और डिस्कम्फर्ट का मतलब होता है फिजिकल और मेंटल डिस्ट्रेस। इसको आप नाउन की तरह यूज कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है ये वर्ड अच्छी तरह से समझ में आया होगा आपको और अच्छी तरह से इसका आप यूज कर पाएंगे। तो चलिए आप देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। देखिए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है और कंफ्यूजिंग वर्ड है, सेंसर एंड सेंसर। दोनों का जो उच्चारण है, दोनों का जो प्रोनाउंसिएशन है वो सेम है, लेकिन दोनों वर्ड्स में थोड़ा सा लेटर में इसमें डिफरेंस है, थोड़ा स्पेलिंग में डिफरेंस है। देखिए ये वाला जो सेंसर है C E N S O R, ये तो सेंसर बोर्ड वाला सेंसर है, C E N S O R, simple spelling है इसकी। सेंसर बोर्ड जो, आ, जो इनअप्रोप्रिएट इन्फॉर्मेशन होती है या, या इनअप्रोप्रिएट विजुअल्स होते हैं किसी भी मूवी में, उसको हटा देता है, वो रिमूव कर देता है, उसको ऑफिशियली वो रिमूव कर देता है। ये काम होता है सेंसर बोर्ड का, ठीक है। और इस सेंसर का मतलब है, ये जो सेंसर है C E N S U R E, इस सेंसर का मतलब होता है क्रिटिसिज्म, किसी की आलोचना करना या किसी चीज को डिसअप्रूव करना।
देखिए यहाँ पर दिया हुआ है ये अ सेंसर हाइड्स इंफॉर्मेशन, वो इंफॉर्मेशन को हाइड करता है, विजुअल्स को हाइड करता है, उसको उसको कट करता है ताकि कोई भी इनअप्रोप्रिएट कंटेंट सोसाइटी में नहीं जा पाए। उसके लिए होता है censor board. A censor is harsh criticism, और इस सेंसर का मतलब होता है क्रिटिसिज्म, किसी को डिसअप्रूव करना, किसी की आलोचना करना, इसको हम बोलते हैं सेंसर। दोनों का उच्चारण सेम है। अब यहाँ पर देखिए, foul language, nudity and revolutionary ideas are often censored by censor board. Censor can act as a verb और ए नाउन। इसको आप सेंसर, सेंसर बोर्ड में जैसे नाउन की तरह यूज हो रहा है और सेंसर्ड कर दिया मतलब उसको वर्ब की तरह आप यूज कर सकते हैं, नाउन या वर्ब की तरह आप इसको यूज कर सकते हैं। ये इसका एग्जाम्पल दिया है यहाँ पर। और ये देखिए <clears throat> सेंसर का मतलब है स्ट्रॉन्ग डिसलाइक, किसी को डिसअप्रूव ना। When you strongly disapprove of something, usually in an official capacity, you are censoring that something, like when the student council censors your idea to have a pool party in December. ठीक है, तो इस सेंसर का मतलब होता है किसी को डिसअप्रूव करना या किसी की आलोचना करना। देखिए ये एग्जाम्पल दिया हुआ है यहाँ पर, they are tired of being censored और क्रिटिसाइज्ड, डॉक्टर मैकन्ना सेड। तो इस तरह से ये एग्जाम्पल दिए हुए हैं, सारे एग्जाम्पल्स आप आराम से पढ़िए और कई कई बार पढ़िए, तब आपको ये पूरा अच्छे तरीके से समझ में आएगा। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड इसमें मैंने दिए हैं। कुछ स्टूडेंट क्या करते हैं कि एक दो स्लाइड्स ही देखते हैं, पूरा वीडियो नहीं देखते, तो इसलिए पूरा वीडियो आप एंड तक देखिए। हो सकता है इसमें से ही कुछ वर्ड आपके नेक्स्ट फोर्थ कमिंग एग्जाम में आए और वो आपके लिए एक बहुत, अ, डिसाइसिव, अ, पॉइंट साबित हो। तो पूरा वीडियो एंड तक देखिए, इसमें सारे इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं, कोई भी ऐसा वर्ड नहीं है जो इंपॉर्टेंट नहीं है एग्जाम के लिए। अब आप देखिए डुअल एंड ड्यूअल। देखिए ये वाला जो डुअल है डी यू ए एल, इसका मतलब होता है डबल या दो के सेंस में इसको आप यूज कर सकते हैं। और डी यू ई एल ये जो होता है इसका मतलब होता है फाइट या कॉन्टेस्ट। ठीक है, देखिए ये दिया हुआ है यहाँ पर ड्यूअल इज टू और डबल, जैसे हम बोलते हैं डबल बेनिफिट या ड्यूअल बेनिफिट या ड्यूअल एडवांटेज, उसके लिए ये वाला वर्ड इस्तेमाल होगा। But a duel is a fight, fight और कॉन्टेस्ट यू कैन से। देखिए if you are getting sick of your intimate friends dual personality, dual personality मतलब कभी कुछ बोलता है, कुछ बोलता कुछ है और सोचता कुछ है, करता कुछ है, तो ड्यूअल पर्सनैलिटी हो गई उसकी। Perhaps you should throw down your gloves and challenge him to a duel at a high noon. यदि आपका फ्रेंड की जो पर्सनैलिटी है वो ड्यूअल पर्सनैलिटी है, आपको वो चीट करता है, तो आपको उससे फाइट लड़नी चाहिए। तो एक तरफ देखिए कितना अच्छा एग्जाम्पल है, इसमें दोनों ही वर्ड का कितना अप्रोप्रिएट एग्जाम्पल के साथ यूज किया गया है।
अब आप देखिए ये वाला sentence, last night's game kind of a dual purpose, ठीक है, ये एग्जाम्पल है। These formal contest are no longer practice, so duel has broadened to meet any, to mean any contest between two people, team and even idea. ये मैंने एक्सप्लेन करके दिया है यहाँ पर और ये इसका एग्जाम्पल है। तो हमेशा याद रखिए D U A L, dual का मतलब होता है डबल या टू, और डी यू ई एल का मतलब होता है फाइट या कॉन्टेस्ट। चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। देखिए ये भी बहुत यूजफुल वर्ड है और इसमें भी स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, ऑल्टरनेट एंड ऑल्टरनेटिव। इसका जो उच्चारण है इसको हम बोलेंगे ऑल्टरनेट एंड ऑल्टरनेटिव। इसको अल्टरनेट या अल्टरनेटिव नहीं बोलेंगे। इसका जो उच्चारण है ऑल्टरनेट या ऑल्टरनेटिव, ऑल्टरनेट ऑल्टरनेटिव। ऑल्टरनेट का मतलब है एक के बाद दूसरा, टर्न बाय टर्न। तो ऑल्टरनेट का मतलब होता है कि जैसे हम बोलते हैं कोचिंग्स में स्टूडेंट जाते हैं तो बोलते हैं कि ऑल्टरनेट क्लासेस लगती हैं, मतलब एक क्लास पहले लगेगी फिर दूसरी नहीं लगेगी दूसरे दिन, फिर तीसरे दिन लगेगी क्लास। तो इस तरह से ऑल्टरनेट का मतलब होता है टू टेक टर्न्स। देखिए यहाँ पर दिया हुआ है to alternate is to take turn and alternative is an option. Alternative का मतलब होता है ऑप्शन, कि आपके पास चॉइस क्या है, उसको हम बोलते हैं ऑल्टरनेटिव। और ऑल्टरनेट का मतलब होता है आपका टू टेक टर्न, और इसको आप बोल सकते हैं every other day, every other day भी बोल सकते हैं इसको। देखिए when you wear your checkered shirt the black and white squares alternate, मतलब एक, एक पहले ब्लैक आता है फिर व्हाइट आता है फिर ब्लैक आता है फिर व्हाइट आता है, इस तरह से वो ऑल्टरनेट होती हैं जो स्ट्राइप्स होती हैं। But if you are not feeling like an eighties guitar hero, the green jacket is a nice alternative और एन ऑप्शन टू इट। ऑल्टरनेटिव का मतलब होता है ऑप्शन और ऑल्टरनेट का मतलब होता है बारी बारी से या टू टेक टर्न, ठीक है। देखिए alternate can act as a noun, verb और एन एडजेक्टिव। ये पूरा आप पढ़ सकते हैं। ऑल्टरनेट का मतलब सब्सटीट्यूट भी होता है, जैसे हम बोलते हैं कि आपके पास कोई ऑल्टरनेट नंबर है क्या, तो ऑल्टरनेट को हम सब्सटीट्यूट की तरह भी यूज करते हैं। और alternative can be an adjective और a noun. As an adjective it describe something available as another choice. और चॉइस के सेंस में आपको यूज करना है तो आप यूज करेंगे alternative, an alternative life style. चलिए नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। देखिए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, काउंसिल और काउंसिल। इसको आप इस तरह से याद रख सकते हैं कि सी वाला जो है ये नाउन है और एस वाला जो है वर्ब है। जिस तरह से एडवाइस में होता है, एडवाइस में सी वाला जो होता है एडवाइस वो नाउन होता है और एस वाला जो होता है वो वर्ब होता है। इसी तरीके से प्रैक्टिस में, प्रैक्टिस में सी वाला नाउन होता है और जिसमें एस आता है वो आप, आपका वर्ब होता है। देखिए अ काउंसिल, जैसे हम बोलते हैं a council is a meeting for discussion और advice, but to counsel is a verb meaning to give advice. ये बेसिक डिफरेंस है। काउंसलिंग होती है, जैसे स्टूडेंट्स की कॉलेज में काउंसलिंग होती है तो उसमें आपका ये वाला वर्ड आएगा, एस वाला वर्ड आएगा, और काउंसिल का मतलब होता है सिंपल मीटिंग।
देखिए, council is a group of people who get together to figure out something. Council एक मीटिंग होती है, ग्रुप होता है। काउंसिल का मतलब होता है, और it can act as a noun और ए वर्ब। एज ए नाउन इसका मतलब एडवाइस भी होता है, इसका मतलब काउंसिल का मतलब लीगल एडवाइस भी होता है। It can also mean the act of giving that advice और refer to a person who gives legal advice. तो काउंसिल का मतलब एडवाइस के सेंस में भी ये यूज होता है। देखिए यहाँ पर ये एग्जाम्पल है, don't go out in the storm tonight counselled his wife. उसकी वाइफ ने उसको एडवाइस किया। तो इस तरह से ये काउंसिल सिंपल सा याद रखिए, सी वाला जो है वो नाउन है और एस वाला जो है वो वर्ब है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं इलूसिव एंड इलूसिव। देखिए इसको आप याद कैसे रखेंगे। देखिए इलूसिव का मतलब है ये जो ई वाला जो इलूसिव है उसका मतलब है कि डिफिकल्ट टू कैच, कोई भी ऐसी चीज़ है जिसको पकड़ना, जिसको फिगर आउट करना थोड़ा मुश्किल है, उसको हम बोलते हैं इलूसिव। और ये आई वाला जो है इसका मतलब है आपका इमेजिनरी, काल्पनिक, जो रियल नहीं है। तो आई को, इस वाले आई को आप इमेजिनेशन के आई के साथ कनेक्ट करके आप याद, याद रख सकते हैं कि इलूसिव का मतलब होता है इमेजिनेशन या जो चीज़ रियल नहीं है। और इस इलूसिव को आप एग्जिट के साथ लिंक कर सकते हैं कि कोई चीज़ एग्जिट कर जाती है बार बार, आपके हाथ में नहीं आती है, जिसको डिफिक, जिसको प-, पकड़ना बड़ा मुश्किल है। देखिए, an elusive fairy is the one you can't catch, but an elusive one was never really there at all. मतलब एक इलूसिव, एक इलूसिव परी है और एक इलूसिव परी है। इलूसिव ई जिसमें आ रहा है उसका मतलब ये है कि जिसको आप, जिसको पकड़ना मुश्किल है, जिसको आप कैच नहीं कर पा रहे हैं। और इलूसिव जिसमें आई आ रहा है उसका मतलब ये है कि वो रियल है ही नहीं, वो इमेजिनरी है पूरी तरीके। जैसे हम बोलते हैं इल्यूजन्स, तो इल्यूजन्स का मतलब होता है भ्रम, आपका भ्रम है, वो चीज़ रियलिटी में एग्जिस्ट नहीं करती। देखिए, anything elusive is hard to get hold of, it eludes you. Love and small rodents, small rodents मतलब जो चूहे वगैरह होते हैं, रैट्स, उनको बोलते हैं स्मॉल रोडेंट्स। तो ये एग्जाम्पल दिया हुआ है। देखिए ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, इस तरह से आपके एग्जाम में आ सकता है। Predicting extreme events any further than 10 days in advance has long been an elusive goal for meteorologists. उनके लिए ये बहुत इलूसिव गोल रहा है, बहुत डिफिकल्ट गोल रहा है, जिसको पकड़ना बहुत मुश्किल है। और देखिए, something elusive on the other hand is not real if it seems to be. The word elusive is used mostly in literature where we find our favourite illusions. Literature में इसका बहुत यूज होता है, इलूसिव का हम इल्यूजन्स को यूज करते हैं लिटरेचर में। Then he knew it was an illusion of his eyes. उसके बाद उसको पता पड़ा कि वो तो उसकी आँखों का एक भ्रम था, रियलिटी में वहाँ पर कुछ नहीं था। तो ये ई वाला जो इलूसिव है इसको आप एग्जिट से याद रखिए कि एग्जिट कर जाती है कोई चीज़, बार बार आप, अ, उसको पकड़ना बहुत डिफिकल्ट है। और ये जो इलूसिव है इसको आई के इमेजिनेशन से याद रखिए, आई के इमेजिनेशन मतलब वो चीज़ रियल नहीं है। तो इस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं।
चलिए नेक्स्ट सेट ऑफ वर्ड देखते हैं। देखिए ये है एक्सटेंट और ये है एक्सटेंट, केवल एक लेटर का डिफरेंस है, ए का और ई का। देखिए ये वाला जो एक्सटेंट है E X T E N T, इसका मतलब होता है रेंज, किसी चीज की रेंज क्या है, किसी चीज की सीमा क्या है। और इस एक्सटेंट का मतलब होता है एग्जिस्ट, मतलब वो चीज अभी भी एग्जिस्ट है, अभी भी है, एक्सटिंक्ट नहीं हुई। देखिए they sound similar and both have access but extent have, extent का मतलब है एक्सटेंट मीन्स स्टिल हेयर, इसका मतलब है स्टिल हेयर, अभी भी है वो, अभी भी एग्जिस्ट कर रही है। And extent refers to the range of something. Extent, to an extent हम बोलते हैं, to an extent, to a large extent. इस तरह के फ्रेजेस बहुत यूज होते हैं इंग्लिश में। तो इसका हम देखते हैं meaning. Extant is something that is still around, मतलब एक्सटेंट एक ऐसी चीज है जो कि, जो कि अभी भी है। And you are surprised it is not extinct, it is more than just existing but also surviving when others haven't. तो इस तरह से इसका मतलब है। और एक्सटेंट का मतलब होता है किसी चीज का, किसी चीज की रीजन। इसको आप पूरा पढ़ लीजिए, इसको पॉज करके, इसमें पूरा डिफाइन किया हुआ है, पूरा एक्सप्लेन किया हुआ है मैंने एग्जाम्पल के साथ। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। देखिए ये भी बहुत कंफ्यूजिंग वर्ड है, एम्पैथी एंड सिंपैथी। देखिए सिंपैथी का तो सिंपल सा मतलब है सेंस ऑफ पिटी, किसी के साथ कुछ बुरा हो जाए या किसी के साथ कुछ अनफॉर्चुनेट हो जाए तो उसके, उसको, उसके साथ आपको थोड़ी सी दया आती है, थोड़ा सा बुरा फील होता है, उसको हम बोलते हैं सिंपैथी। और एम्पैथी का मतलब होता है इक्वल फीलिंग, मतलब जो सामने वाले व्यक्ति के साथ हुआ है और वही आपके साथ हुआ है तो उसको हम बोलेंगे एम्पैथी। ठीक है, देखिए एम्पैथी का मतलब है, empathy is a heart breaking, you experience other people's pain and joy. जो दूसरे को जो जॉय हो रहा है या पेन हो रहा है वही आपको कब फील होगा, वो आपको तब फील होगा जब सेम वैसा ही आपके साथ गुजरा होगा। ठीक है, जैसे sympathy is easier because you just have to feel sorry for someone. देखिए एग्जाम्पल दिया हुआ है यहाँ पर, send a sympathy card if someone's puppy died, feel empathy if your puppy died too. मतलब किसी के साथ कुछ बुरा हो गया है तो आप उसको सिंपैथी कार्ड भेजेंगे, और वही सेम चीज अगर आपके साथ भी हुई है तो आप उसको एम्पैथी कार्ड भेजेंगे। आपके फ्रेंड का यदि जो फेवरेट पप्पी है उसकी डेथ हो गई है तो आपको बहुत बुरा फील होगा, और सेम यदि आपके फ्रेंड के साथ भी हो गया तो उसको भी वैसा ही फील होगा। तो एम्पैथी का मतलब है इक्वल से याद रखिए कि इक्वल फीलिंग, और सिंपैथी का मतलब टू से सॉरी और to feel sorry, not to say sorry but to feel sorry. Sympathy is a feeling of pity और sense of compassion. It is when you feel bad for someone else who is going through something very hard. ठीक है, सिंपैथी का मतलब होता है कि किसी के लिए दया फील करना, कंपैशन फील करना, और एम्पैथी का मतलब होता है एक जैसी फीलिंग, एक जैसी फीलिंग को फील करना। देखिए I have always thought of acting as more of an exercise in empathy. Empathy acting का मतलब है कि आपका, आपका, आपको जो, आपका जो करेक्टर है आपको उसको करेक्टर के तरह ही आपको फील करना होता है।
आपको आपके जो करेक्टर जो आप प्ले कर रहे हैं उसके करेक्टर की तरह ही आपको फील करना होता है, इसलिए एक्टिंग की तुलना यहाँ पर एम्पैथी से की गई है। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, फॉर्मरली और फॉर्मली। फॉर्मरली और ये है फॉर्मरली और ये है आपका फॉर्मली। तो एक वर्ड की जगह दूसरा वर्ड आप इस्तेमाल करेंगे तो वो आपका गलत हो जाएगा। फॉर्मरली का मतलब होता है पहले वाला, अर्लियर, ठीक है, फॉर्मरली नोन एज, जैसे आपका पहले नाम कुछ और था और अब नाम कुछ और है तो हम पहले वाले नाम के साथ जोड़ के बोलेंगे फॉर्मरली नोन एज। और फॉर्मली का मतलब होता है according to the established customs. देखिए formerly is something that happened before, ठीक है, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर भी बोलते हैं हम, फॉर्मर पहले के, भूतपूर्व। Like when a pop star change his name, यहाँ पे मैंने एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है इसका, पूरा पढ़ सकते हैं आप इसको। और फॉर्मली का मतलब होता है फॉर्मल और इनफॉर्मल, जैसे दो वर्ड होते हैं। Formally describe something done according to an established custom, like dressing formally for dinner with the president, as people always always have done. तो इस तरह से ये फॉर्मली का मतलब होता है according to an established custom. The current council will formally disband within the next few days. मतलब जो अभी करंट की जो काउंसिल है वो डिसॉल्व हो जाएगी, वो बंद हो जाएगी कुछ दिनों बाद। तो ये दोनों में डिफरेंस है। अब लास्ट वर्ड देखते हैं, मॉर्बिड और मॉरिबंड। ये कई एग्जाम में कई बार आ चुका है। मॉर्बिड का मतलब होता है कुछ डिस्टेस्टफुल, कुछ अनहेल्दी और कुछ एबनॉर्मल, ठीक है। मॉर्बिड इंटरेस्ट, देखिए morbid describe something gruesome, something बहुत ज़्यादा डिस्टेस्टफुल, लाइक स्मॉल पॉक्स और फ्रैंकस्टन्स मॉन्स्टर, ये डिजीज के नाम है। Moribund refers to the act of dying और समथिंग डेड। मॉरिबंड का मतलब होता है कोई चीज मर चुकी है, खत्म हो चुकी है, उसको हम बोलते हैं मॉरिबंड। मॉर्बिड का कुछ ऐसी चीज को बोलते हैं जो डिस्टेस्टफुल हो, एबनॉर्मल हो, अनहेल्दी हो या अनहोलसम हो। The morbid imagination, a website about horror and the art, ये यहाँ पर इसका एग्जाम्पल दिया हुआ है। If the first section of the newspaper you read is the obituary, you could be considered morbid. Morbid is a word used to describe anyone who spends too much time thinking about death or disease or horror. तो ऑबिचुरी जो होती है उसमें जिसकी रिसेंटली डेथ हुई है, जिस भी किसी व्यक्ति की, उसके बारे में आर्टिकल लिखा हुआ रहता है, उसके बारे में डिटेल रहती है वहाँ पर। तो उसको यदि आप पढ़ रहे हैं तो आपका इंटरेस्ट डिजीज, हॉरर, डेथ इस तरह की चीज़ों में है और आपके जो इंटरेस्ट है वो मॉर्बिड इंटरेस्ट माने जाएँगे, ठीक है। और मॉरिबंड का मतलब होता है dead. This heart was taken from a man who came into the hospital in a moribund condition. In a moribund condition means dead condition. तो मॉरिबंड का होता है डेड।
तो इस तरह से मैंने इसमें 10 बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड दिए हैं और बहुत सारे वर्ड्स इंपॉर्टेंट हैं जो आपको समझ में आए होंगे और आप इनका अच्छी तरह से यूज़ कर सकते हैं। देखिए इसका कहाँ कहाँ यूज़ हो सकता है, इसका क्लोज टेस्ट में बहुत अच्छा यूज़ हो सकता है, सेंटेंस इंप्रूवमेंट में आप इसको यूज़ कर सकते हैं, सेंटेंस करेक्शन में आप इसको यूज़ कर सकते हैं, आप डिस्क्रिप्टिव लेटर और ऐसे में इसको यूज़ कर सकते हैं, आप इंटरव्यूज़ में आपको इस तरह के वर्ड पूछे जा सकते हैं और आप अपने आंसर्स में भी इन वर्ड का यूज़ कर सकते हैं। तो ये बहुत ही मल्टीपर्पज़ वर्ड है और इनको आप अच्छे तरीके से सीखिए, पूरा वीडियो शुरू से आखिरी तक देखिए, कई बार देखिए, तब आपको ये पूरे अच्छे तरीके से ग्रेस्प हो जाएगा। अब आप देखिए यहाँ पर आपको इन वर्ड को इन वर्ड के साथ मैच करना है और यहाँ पर इसका आंसर लिखना है। तो इसको मैं आपको करवा देता हूँ। मोरीबंड का मतलब क्या होगा? मोरीबंड का मतलब होगा डेड। तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे? यहाँ पर आप लिखेंगे वन, ठीक है। इस तरह से आपको ये मिलाना है। मोरीबंड। सिंपैथी का मतलब क्या होगा? सिंपैथी का मतलब होगा फीलिंग ऑफ पिटी, ये जो है फीलिंग ऑफ पिटी। तो यहाँ पर आप लिखेंगे नंबर टू। इस तरह से आपको ये पूरा सॉल्व करना है। तो कुछ वर्ड मैं इसके सॉल्व कर देता हूं इसके, या कुछ वर्ड फिर आपको सॉल्व करके देने हैं। देखिए एक्सटेंड का मतलब क्या होगा? एक्सटेंड का, एक्सटेंड का होगा रेंज, ठीक है। तो रेंज के आगे आप क्या लिखेंगे? रेंज के आगे आप लिखेंगे यहां पर थ्री, ये आंसर हो गया आपका। इस तरह से आप रिवीजन। इलूसिव, इलूसिव का क्या मतलब होगा? इलूसिव में मैंने क्या बताया था, इस आई को आप इमेजिनेशन के साथ जोड़ सकते हैं। <coughs> सॉरी, तो इसको आई को आप इमेजिनेशन के साथ जोड़ेंगे तो आपका क्या बनेगा? ये बन जाएगा आंसर नॉट रियल. तो यहां पर आप क्या लिखेंगे? यहां पर आप लिखेंगे फोर, ठीक है। इस तरह से आप इनको काउंसिल, काउंसिल का मतलब क्या होगा? काउंसिल एडवाइस की तरह भी यूज होता है, ये एडवाइस हो गया आपका। ऑल्टरनेट का मतलब क्या होगा? टू टेक टर्न, ये आंसर हो गया आपका। ऑल्टरनेटिव का मतलब होगा ऑप्शन, ये आपका आंसर हो गया। और एक्सटेंट, एक्सटेंट का मतलब क्या होगा? एक्सटेंट का मतलब होगा एग्जिस्ट, ठीक है। एक्सटेंट का मतलब होगा आपका एग्जिस्ट, ये आंसर हो गया। इलूसिव का मतलब हार्ड टू कैच हो गया, ये आपका आंसर हो गया। और ड्यूअल का मतलब डबल हो गया, तो डबल, डबल इसमें दिया ही नहीं है। Double, exist, to take turn, option, hard to catch, fight, not real, range, feeling of pity, advice, dead. अरे हाँ, ड्यूअल है ना ये, डी यू ई एल वाला है, तो ड्यूअल का क्या होगा? फाइट होगा, ये होगा, ये फाइट होगा, डी यू ई एल है ये, ठीक है। तो इस तरह से इन वर्ड्स का आप रिवीजन कर सकते हैं। एक बार और इसको आप फिर से पढ़ लीजिए अच्छी तरह से, आराम से समझ में आ जाएगा। चलिए इसमें कुछ और वर्ड है उसका रिवीजन करते हैं। देखिए सेंसर का मतलब क्या होगा? एस यू आर ई वाला सेंसर है ये, एस यू आर ई, इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब होगा आपका क्रिटिसिज्म।
ठीक है, ड्यूअल, ये ए एल वाला ड्यूअल है तो इसका मतलब क्या होगा, डबल। डिस्कम्फिट, डिस्कम्फिट का मैंने क्या बताया था आपको, किसी को एम्बेरस फील कराना। काउंसिल का मतलब हो जाएगा सी वाला काउंसिल है, इसका मतलब हो जाएगा मीटिंग, ठीक है, और ये काउंसिल का मतलब हो जाएगा आपका एडवाइस। ब्रीच का मतलब होता है ब्रेक, किसी कॉन्ट्रैक्ट को ब्रेक कर देना, ब्रीच का ब्रेक। फॉर्मल का हो जाएगा as per the customs. Censor, ये एस ओ आर वाला सेंसर है तो इसका मतलब हो जाएगा हाइड इंफॉर्मेशन। फॉर्मर, फॉर्मर का मतलब हो जाएगा अर्लियर, ये पहले वाला, ये वाला अर्लियर, ठीक है। और मोरीबंड का हो जाएगा आपका डेड। तो इस तरह से 20 वर्ड का आपका रिवीजन भी हो गया और बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स आपने इसमें इंक्लूड कर लिए। और इसको यदि आप बार-बार देखते हैं इस वीडियो को तो आपको अच्छे तरह से ये ग्रेस्प हो जाएंगे और आप आसानी से इनका यूज़ कर सकते हैं। तो यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर इसको लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड के साथ, कमेंट करके मुझे बताइए कैसा लगा आपको, कितना यूजफुल हुआ और क्या इसमें फर्दर मॉडिफिकेशंस हो सकते हैं। और यदि आप फर्स्ट टाइम इस चैनल पर आए हैं और फर्स्ट टाइम इस, अ, वीडियो को देख रहे हैं तो मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं और आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि ज़रूर हमारे साथ जुड़िए, ज़रूर इसको सब्सक्राइब करिए ताकि आपको इसी तरह के वीडियो, रिजल्ट ओरिएंटेड वीडियो मिलते रहें और आप उसका फ़ायदा उठा के आप किसी भी एग्जाम में सफल हो सकें। So thank you very much for watching this video and I wish you all the best for your bright future. Thank you.